नमस्कार and welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करने वाले Thursday को मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है और इसके इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल क्या होंगे। सबसे पहले हम nifty का चार्ट ओपन करते हैं, देखते हैं nifty ने किस तरह का मोमेंटम किया और किस तरह से हम लोग ट्रेड प्लान कर सकते हैं। प्रीवियस वीडियो में ये लेवल हम लोगों ने सपोर्ट के लिए मार्क किया था, उसके अलावा हम लोगों ने प्रीवियस डे का क्लोजिंग था, ये हम लोगों ने रेजिस्टेंस के लिए मार्क किया था। आज का मार्केट हम लोग देखते हैं मार्केट इस लेवल के आसपास ओपन होता है, उसके बाद हम देखते हैं मार्केट कंटिन्यूस स्ट्रगल ही करता है और बाद हम देखते हैं twenty four thousand six sixty का हाई लगाता है और उसके बाद इसी रेंज को एक रेजिस्टेंस बनाता है और बाद इसी रेंज के आस स्ट्रगल करता है। बाद में इस रेंज को लोअर साइड में ब्रेक करता है, ब्रेक करने के बाद नीचे की तरफ आता है और बाद यहाँ पे हम लोग देख काइंड ऑफ यहाँ पे हम लोगों को पुल बैक देखने को मिलता है, इसको ब्रेक करता है, बट यहाँ पे हम लोग देखते हैं अपर साइड में फिर से अपर साइड में चला जाता है और इसी रेजिस्टेंस से रेजिस्टेंस लेकर नीचे की तरफ आता है। नीचे आने के बाद हम लोग देखते हैं कंटिन्यूस नीचे की तरफ गिरता है और बाद में हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में जो सपोर्ट डिस्कस किया था इस सपोर्ट से सपोर्ट लेता है, फिर से कंटिन्यू थोड़ा सा ऊपर की तरफ जाता है और बाद ऊपर साइड में जाने के बाद फिर से नीचे की तरफ आके twenty four thousand six hundred के आसपास आके इसने क्लोजिंग दी है। आज का मार्केट हम लोग देखें तो मार्केट में ज़्यादा वॉलेटिलिटी हम लोगों को दिखाई नहीं दी और हम लोग मार्केट में देखें तो काइंड ऑफ मार्केट साइडवेज ही हम लोगों को दिखाई दिया। और इसके अलावा हम लोग यहाँ पे देखें तो इस लेवल के आसपास हम लोग ट्रेड इनिशिएट कर सकते थे, बट यहाँ पे हम लोग देखें तो यहाँ पे अगर स्टॉप लॉस छोटा रहता तो यहाँ पे स्टॉप लॉस रिटर्न होने के चांसेस थे। और उसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ से मार्केट गिरना स्टार्ट करता है और हम लोग यहाँ पे आज का मार्केट देखें और आज का मार्केट हम लोग देखते हैं twenty four thousand six hundred to six hundred sixty के लेवल के आसपास ही आज स्ट्रगल कर रहा था। यहाँ पे इसी छोटी सी रेंज के अंदर मार्केट ने स्ट्रगल करके पूरा दिन क्लोज किया है। अभी हमें देखना रहेगा कि Thursday को मार्केट किस तरह का मोमेंटम करेगा। nifty की उस दिन की एक्सपायरी भी है। यहाँ पे हम लोग देखते तो मार्केट कंटिन्यूस कंसोलिडेट ही कर रहा है अपर साइड के रेंज के अंदर आने के बाद में। यहाँ पे हम लोग देखते तो कल के दिन भी मार्केट स्ट्रगल ही कर रहा था, उस लेवल इसके पहले भी हम लोग देखे तो मार्केट कंसोलिडेट ही कर रहा था और आज हम लोग देखें तो मार्केट इस रेंज के आसपास आके भी कंसोलिडेट ही कर रहा है। कल का मार्केट देखा था हम लोगों ने, कल को मार्केट डोजी कैंडल बना के यहाँ पे क्लोजिंग दी थी और आज का मार्केट हम लोग काइंड ऑफ आज के दिन भी हम लोगों को डोजी कैंडल बना के ही क्लोजिंग दी है। और इसके अलावा हम लोग बात करें जब भी मार्केट कोई कंसोलिडेशन जोन के अंदर रहता है तो बड़ा मोमेंटम आने की संभावना रहती है। तो अभी Thursday को देखना रहेगा कि मार्केट किस तरह का मोमेंटम करता है। सबसे पहले हम इसके लिए वनडे टाइम फ्रेम पर चार्ट ओपन करते हैं, देखते हैं वनडे टाइम फ्रेम पे हमारे लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। वनडे टाइम फ्रेम पे हम लोग देखते तो प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने ये लेवल हम लोगों ने सपोर्ट के लिए मार्क किया था जो कि था ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल। उसके अलावा हम लोगों ने डिस्कस किया था कि यहाँ पे डोजी कैंडल बना के क्लोजिंग दी है। अगर इस लेवल के यहाँ पे लोअर साइड में अगर रेड कैंडल बनती है और इस लेवल को अगर ब्रेक करती है तो हम लोग लोअर साइड के लिए ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। बट आज का मार्केट हम लोग देखते तो आज भी यहाँ पे डोजी कैंडल बना के इसने क्लोजिंग दी है, तो अभी हमारे लिए इंडिसिसिव कैंडल बना हुआ है। तो अभी ये देखना रहेगा कि मार्केट किस तरफ ब्रेकआउट करता है। अभी हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट इमीडिएट सपोर्ट हमारी वनडे टाइम फ्रेम में दिखाई दे रहा है ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल हमारे लिए सपोर्ट का रहने वाला है। अपर साइड में हम लोग रेजिस्टेंस की बात करें तो twenty four thousand six hundred sixty का लेवल जो कि आज का डे ही है हमारे लिए इमीडिएट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। अगर nifty इस रेंज के अंदर कहीं ओपन होता है बाद जिस भी तरफ इस रेंज को ब्रेक करता है उस तरफ का हम लोग ट्रेड इनिशिएट करने वाले हैं। अगर यहाँ पे रेड कैंडल बनती है और इस लेवल के नीचे अगर क्लोजिंग देती है तो हम लोग लोअर साइड के लिए ट्रेड इनिशिएट करेंगे। हमारे लिए जो सपोर्ट का काम करेगा पहला सपोर्ट रहेगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड का सपोर्ट रहेगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड का लेवल हमारे लिए सपोर्ट का रहने वाला है, जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल है। अपर साइड में इस रेंज को अगर ब्रेक करता तो हमारे लिए जो पहला रेजिस्टेंस रहेगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड का रेजिस्टेंस रहेगा।
जो कि एक राउंड लेवल टारगेट है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा twenty four thousand eight hundred का रेजिस्टेंस हमारे लिए रहने वाला है। इसके बाद फिफ्टी मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट ओपन करते हैं, देखते हैं इंट्राडे के लिए हमारे लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। लोअर साइड में हम लोग देखें तो यहाँ पे हमारे हम लोग देखें तो यहाँ पे सपोर्ट के आसपास आके इसने क्लोजिंग दी है, तो ये लेवल हमारे लिए सपोर्ट का काम करने वाला है, जो कि twenty four thousand five hundred seventy two six hundred का लेवल हमारे लिए सपोर्ट का रहने वाला है, जो कि इमीडिएट सपोर्ट है। अपर साइड में हम लोग देखो इमीडिएट हमारे लिए जो रेजिस्टेंस का काम करने वाला है twenty four thousand six hundred sixty का लेवल हमारे लिए इमीडिएट रेजिस्टेंस का रहने वाला है। अगर nifty इस रेंज के अंदर कहीं ओपन होता है, बाद यहाँ पे कहीं पे ओपन होता है, बाद यहाँ पे लोअर साइड से रिजेक्शन मिलता है, तो डब्लू पैटर्न बनने के बाद हम लोग अपर साइड के लिए ट्रेड इनिशिएट करते हैं। हमारे लिए जो पहला रेजिस्टेंस होगा ये लेवल का रेजिस्टेंस रहेगा, जो कि आज का डे I है। उसके बाद हमारे लिए जो नेक्स्ट रजिस्टर रहेगा twenty four thousand seven hundred का रजिस्टर रहेगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट रजिस्टर रहेगा twenty four thousand eight hundred का रजिस्टेंस हमारे लिए रहने वाला है। उसके अलावा अगर इस रेंज को लोअर साइड में ब्रेक करता है तो रिटेस्ट के बाद हम लोग लोअर साइड के लिए एंटर करेंगे। हमारे लिए जो पहला सपोर्ट रहेगा twenty four thousand four hundred eighty का सपोर्ट रहेगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा twenty four thousand four forty का सपोर्ट रहने वाला है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा twenty four thousand three hundred fifty का सपोर्ट हमारे लिए रहने वाला है। और उसके बाद हमारा जो सपोर्ट हो सकता है twenty four thousand two hundred twenty का हमारे लिए सपोर्ट का रहने वाला है। उसके अलावा हम लोगों ने यहाँ पे देखा twenty four thousand five hundred का लेवल हम लोगों ने वन डे टाइम फ्रेम पे हम लोग देखा, ये काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का रहने वाला है। अगर इसको ब्रेक करके अगर क्लोजिंग देता है तो हम लोग लोअर साइड के लिए बड़े टारगेट भी हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। बट उससे पहले हम लोगों को देखना रहेगा कि अगर मार्केट twenty four thousand five hundred को ब्रेक नहीं करता तो हम लोग अग्रेसिव होकर सेलिंग की साइड में हम लोग नहीं जाने वाले। अगर twenty four thousand five hundred के लेवल को अगर मार्केट होल्ड करता तो हम लोग जो भी ट्रेड इनिशिएट करेंगे अपर साइड के लिए ही हम लोग देखेंगे। इसके अलावा अगर मार्केट यहाँ पे इस रेंज के आसपास या यहाँ पे इस लेवल से ऊपर की तरफ गैप अप ओपन होता तो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी गैप फिलिंग की रहेगी। हम लोग बार बार हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे इसी लेवल के आसपास ये जब भी मार्केट गैप अप ओपन हो रहा है यहाँ पे गैप फिलिंग का टारगेट मिला है। यहाँ पे हम लोग देखो तो यहाँ पे भी हम लोग गैप फिलिंग का टारगेट मिला। उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखे तो यहाँ पे भी मार्केट गैप अप ओपन होता है, उसके बाद मार्केट गैप फिलिंग के लिए आ गया था। इस तरह से हम लोग देखें तो अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो हमें मैक्सिमम पॉसिबिलिटी होगी गैप फिलिंग की। इसके बाद हम bank nifty चार्ट ओपन करते हैं, देखते हैं bank nifty ने किस तरह का मोमेंटम किया। हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में ये लेवल हम लोगों ने रेजिस्टेंस के लिए मार्क किया था। उसके अलावा हम लोगों ने ये लेवल हम लोगों ने सपोर्ट के लिए मार्क किया था। आज bank nifty देखें तो आज इस लेवल के आसपास ही ओपन होता है, जो कि प्रीवियस डे क्लोजिंग थी उसके पास ओपन होता है। उसके बाद इसी रेंज के आसपास स्ट्रगल करता, काइंड ऑफ एक लोअर लो का फॉर्मेशन बनाता है। और बाद हम लास्ट में देखते हैं ज़्यादा मोमेंटम हम लोगों को देखने को नहीं मिला। और उसके बाद हम देखते हैं fifty two thousand four hundred के आसपास आके इसने क्लोजिंग दी है। अभी हमारे लिए bank nifty के लिए जो इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला है fifty two thousand three hundred forty का लेवल हमारे लिए सपोर्ट का रहने वाला, जो कि हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया था। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा fifty two thousand two hundred का हमारा सपोर्ट रहने वाला है। अगर bank nifty इस रेंज के अंदर कहीं ओपन होता है और बाद इसको लोअर साइड में ब्रेक करता है तो हमारे लिए जो पहला सपोर्ट रहेगा fifty thousand one hundred eighty का लेवल हमारे लिए सपोर्ट करेगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा फिफ्टी टू थाउजेंड एट्टी का लेवल हमारे लिए सपोर्ट का रहने वाला है। उसके बाद हमारा जो सपोर्ट रहेगा फिफ्टी टू थाउजेंड का लेवल हमारे लिए सपोर्ट का रहने वाला है, जो कि टेक्निकल और साइकोलॉजिकल दोनों सपोर्ट है। इसके अलावा अगर bank nifty इस रेंज के अंदर कहीं ओपन होता है और बाद अपर साइड में इसको ब्रेक करता है तो हमारे लिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है fifty two thousand six hundred forty four का लेवल हमारे लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस का रहने वाला है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा fifty two thousand seven hundred twenty nine का लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस रहने वाला है।
उसके अलावा हम लोग अपर साइड में हम लोग बात करें तो यहाँ पे हम लोगों को अपर साइड से एक ट्रेंड लाइन भी आती हुई दिखाई दे रही है। ये ट्रेंड लाइन भी हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम कर सकती है। इसके बाद वन डे टाइम फ्रेम पे इसके लिए हम लोग देखें तो लोअर साइड में हम लोगों ने बार बार हम लोगों ने डिस्कस किया, प्रीवियस वीडियो में भी हम लोग डिस्कस किया, फिफ्टी टू थाउजेंड का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। अपर साइड में हमारे लिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है फिफ्टी थ्री थाउजेंड का लेवल हमारे लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। यहाँ पे हम लोग देखो तो bank nifty काफ़ी दिनों से इसी रेंज के अंदर स्ट्रगल कर रहा है। इस रेंज को जब भी मार्केट ब्रेक करेगा उस तरफ हम लोगों को काफ़ी बड़ा टारगेट हम लोगों को देखने को मिल सकता है। जब भी मार्केट किसी एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करता है तो बड़ा मोमेंटम आने की संभावना रहती है। अभी हमें देखना रहेगा Thursday को मार्केट किस तरह का मोमेंटम करता है और किस तरह पे हम लोग ट्रेड प्लान करते हैं। यहाँ पे हम लोग देखते तो इस लेवल के आसपास अगर bank nifty ओपन होता है और बाद यहाँ पे हम लोअर साइड से इसको रिजेक्शन मिलता है तो हम लोग अपर साइड की trading इनिशिएट कर सकते हैं। हमारे लिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का रेजिस्टेंस रहेगा। उसके बाद में हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस हो सकता है फिफ्टी थ्री थाउजेंड का लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस का रहने वाला। अगर लोअर साइड में इस रेंज को अगर ब्रेक करता है तो हमारे लिए जो नेक्स्ट सपोर्ट का काम करने वाला फिफ्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल हमारे लिए पहला सपोर्ट रहेगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा फिफ्टी वन थाउजेंड का लेवल हमारे लिए सपोर्ट का रहने वाला है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।